आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस question में दिया गया है कि a string is wrapped over a pulley and free end is fixed to the ceiling as shown in the figure यानि कि एक पुली है हमारे पास इसके about हमने string को wrap कर दिया और इस ceiling पे fix कर दिया Mass इसका है M और radius है R अगर हम यह assume कर लें कि पुली एक disc की तरह है तो हमें इस पुली का acceleration बताना है linear acceleration जब यह unwind होता है fall करेगा और हमें यह assume करना है कि string और पुली के बीच में कोई slipping नहीं है यानि कि एक pure rolling का motion है so no slip condition is there तो पहले तो हम इसका free body diagram देखेंगे तो इस पुली का पहले तो weight लगेगा इसके उपर weight लगेगा mg downward direction में और इस string में एक tension भी होगी तो वो tension होगी upward direction में और यह distance होगा इन दोनों के बीच में यह r radius की पुली है तो r distance इनके बीच में होगा suppose मैं इसका linear acceleration मान लूँ downward direction में है a और यह क्योंकि rotate भी कर रहा है क्योंकि इसके उपर यह couple act हो रहा है तो इसका एक angular acceleration भी होगा alpha तो हम देख पा रहे होगे कि alpha कुछ clockwise direction में लगेगा अब हम newton के equilibrium के लिए law लगाएंगे हम तो यहाँ पे हम इसका equilibrium vertical direction में देखें तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं mg minus t is equal to ma क्योंकि इसका force net force 0 नहीं है क्योंकि यह linear acceleration exhibit कर रहा है तो इसमें जो net force होगा वो ma के बराबर होगा और हम देख पा रहे हैं इसके free body diagram में कि इसका net force है downward direction में mg minus t तो हमारे पास यह एक पहली equation आ जाएगी यहाँ पे हमें no slip condition भी दी गई है तो हम इसमें इसके pulley के center of mass के अबाउट हम एक और equation लिख सकते हैं इसके rotational motion के regarding जो की होगी torque is equal to i alpha where torque is the torque acting about it center of mass इसका center of mass होगा यह center पे तो यहाँ पे हम tau की value क्या लिख सकते हैं tau होगा इस tension के कारण तो tension इसके pulley के center के about क्या torque लगाएगा यह लगाएगा t into r क्योंकि torque होता है force into perpendicular distance between the point and the force vector तो यहाँ पे हम यह लिख सकते हैं कि tr is equal to i alpha और हमें दिया गया है कि यह pulley एक डिस्क की तरह है तो यहाँ पे हम इसका moment of inertia about its center of mass हमें पता है यह है mr square by 2 तो हम इसमें equate करेंगे जब तो tr is equal to mr square by 2 times alpha alpha हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं alpha हम लिख सकते हैं यहाँ पे a by r के बराबर क्योंकि यह एक pure rolling का motion है pure rolling के case में हमारे पास यह equation valid रहती है तो यहाँ पे हम इसे और simplify जब हम करेंगे तो यह आजाएगा tr is equal to mr square upon 2 into alpha की जगह हम लिख देंगे a by r यहाँ से a car cancel हो जाएगा और इस side से भी हम a car cancel कर सकते हैं तो हमारे पास जो tension force है वो आ जाएगी ma by 2 के बराबर जब इसे हम equation 1 में substitute करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा हमारे पास आएगा mg minus ma by 2 is equal to ma तो यहाँ से हम लिख सकते हैं जब इस ma by 2 को right hand side पे लेकर जाएगे so 3 by 2 ma is equal to mg m और m अगर cancel हो जाए तो हम a की value बता सकते हैं यह होगी 2g by 3 क्लासिक्स से ट्वेल से लेके नीट IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 पर